हेलो फ्रेंज्स ** कुछी क्रेयशन में आपका स्वागत है दिखे फ्रेंज्स आज मैं ये आपके लिए एक बलारोजाकेट बनाना सिखाओंगी कि ये किस्ता है से बनेगी और बनाना बहुत ही आसान है देके फ्रेंज्स, इसपल बलारोजाकेट को हम स्टार्टिंग में सिर्फ बाजू और बैक के पार्ट से बनाना स्टार्ट करेंगे और बनाते बनाते हमारा ये फ्रेंट का पार्ट भी बन जाएगा और बनाना बहुत ही आसान है और इसमें देखिए हमने ये चार-चार डबल क्रोशे की कली बनाई है बहुत ही प्यारा बनता है जब आप बनाईएगा तो बहुत ही प्यारा बनेगा देखिए इस तह से यह देखिए यह हमारे कोर्णर है starting हमने यहां से और यहां तक यह हमारी बाजू है और फिर यह हमारा back का पार्ट है फिर यह हमारी second बाजू है देखे यहां से यहां तक जब हम बनाते हुए आते हैं तो यह हमारा यहां पर यह देखे डबल क्रोशे बढ़ते हुए जाएंगे और हमारा front का पार्ट भी बन जा बनाना स्टार्ट करते हैं, ठी हम इस भूल का इस्तमाल करेंगे और देखे यहाँ पर हम न नमबर का खुर खुलेंगे, न नर मिलएमार खुरत OSChigh करते हैं, यहां पर पहले हम एक लूप बनाइँगे और chain बनाना start करेंगे एक, दो, ती, च्यार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस देखें, दस chain बनाई है, ज्यादा tight हमने chain नहीं बनाई है ना ज्यादा tight बनाई है, ना ज्यादा loose बनाई है इस तहरे से हम इसमें 50 chain और बना लेंगे तो ये total हमारे पास 60 chain हो जाएगी तो बना लेते हैं, देखिए 60 chain हमने बना ली है अब हम इसमें 3 chain extra बनाईगे एक, दो, तीन, धागा लेंगे और हम यहाँ पर, जो ये हमारी 4th chain है इसके अंदर हम एक बार double crochet बनाईगे ये हमने 2 बनाया, एक chain लेंगे और फिर से हम यही पर एक double crochet बनाईगे देखिए इस तहाँ से बनाया फिर एक chain लेंगे और हम यही पर एक double crochet बनाईगे देखिए corner पर इस तहाँ से बनाया फिर से एक chain लेंगे और हम यहाँ पर दो double crochet बनाईगे एक, दो देखिए हमने इसमें क्या किया है पहले हमने यहाँ पर यह 60 चेन हो गई थी हमारी फिर हमने तीन चेन एक्स्ट्रा लिया है फिर हमने इसी जो हमारी 60 वी चेन थी यानि कि 4 चेन के अंदर हमने डबल क्रोशिय बनाया तो यह हमारे देखिए 2 हो गए एक हमारी 3 की चेन एक दबल क्रोशिय बनाया, फिर हमने एक चेन ली, फिर एक डबल क्रोशिय बनाया, फिर एक चेन ली और हमने यहाँ पर यह दो डबल क्रोशिय बनाया है, तो यह देखिए हमने छे डबल क्रोशिय बनाया है, पहले दो डबल क्रोशिय के बीच में एक चेन की गैपिंग, फिर हम हमें कोई भी चेन नहीं बनानी है, धागा लेंगे, और यहाँ पर हम 4 चेन स्किप करेंगे, 1, 2, 3, 4, और पाँचवी चेन के अंदर हम इसमें डबल क्रोश्य बनाएंगे, 4 चेन हमने स्किप की है, एक बार डबल क्रोश्य बनाया, फिर से बनाएंगे, यह दो हो गए, ने दो डबल क्रोशिया बनाया हमने फिफ्थ चेन में फिर हम यहां पर दो चेन बनाएंगे यह दो चेन बनाएंगे फिर से हम यहां पर दो डबल क्रोशिया बनाएंगे एक बार बनाया एक बार और बनाया धागा लेंगे अब फिर कोई चेन नहीं बनानी है यहां पर एक द दो, तीन, चार और पांचवी चेन के अंदर हम फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक बार बनाया, धागा लेंगे फिर से बनाएंगे, दो, फिर हम दो चेन लेंगे, हम यहाँ पर फिर से दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक बार बनाया, फिर से बनाएंगे, यह दो हो इस तहरे से यह हमारा पैटर्न बन गया अब देखे हमें यहाँ पर अपना कोर्नर बनाना है उसके लिए हम धागा लेंगे कोई भी चेन नहीं लेंगे च्यार चेन स्किप करेंगे एक दो तीन च्यार और फोर च्यार चेन स्किप करने है एक दो तीन च्यार और पांचवी चे यहां पर बनाया था सेम ऐसे ही अब हम यहां पर बनाएंगे स्टार्टिंग में हमने पहले दो डबल क्रोशिय बनाया था एक हमने बना लिया फिर एक बार और बनाएंगे यह दो हो गया उसके बाद हमने एक चेंड ली थी यहां पर हम एक चेंड लेंगे फिर हमने उसके बा स्टार्टिंग की थी वैसे ही हम इसमें ये सेकंड कोर्नर बनाएंगे ये हमारे देखे ये हमारा सेकंड कोर्नर बन गया अब हम इसमें देखिए कोई भी चेन नहीं बनाएंगे नीचे से हम चार चेन स्किप करेंगे एक दो तीन चार और पांचवी चेन के अंदर हम फिर से 4 डबल क्रोशे की कली बनाएंगे, 1 डबल क्रोशिया, 2 डबल क्रोशिया, 2 चेन, और फिर से हम यहां पर 2 बार डबल क्रोशे बनाएंगे, देखे, इस तहですね, हम बना लिए उसमें 4 पैटन बनाएंगे, बीच में नीचे हम 4 chain skip करेंगे, पांचवी chain में हम 4 double crochet की कली बनाएंगे, तो हम 3 pattern बना लेते हैं, सेम ऐसे ही, दिखें, 4 हमारे हो गई है, दिखें, 1, 2, 3, 4, इसके बाद हम धागा लेंगे, और जो हमने ये second corner बनाया था, सेम ऐसे ही, अब हम यहाँ पर corner बनाएंगे, धाग फिर से 1 double crochet, फिर से सेम chain के अंदर 1 double crochet, ये 2 हो गए, एक chain की gapping लेंगे, फिर से हम यहाँ पर 1 double crochet बनाएंगे, फिर एक chain की gapping लेंगे, फिर से हम यहाँ पर 1 double crochet बनाएंगे, ये 2 हो गए, फिर एक chain की gapping लेंगे, और अब हम यहाँ पर 2 बार double crochet बनाएंगे, ये हमारा, इस तरह से हमारा ये देखी कॉर्णर, तीन कॉर्णर हो गए, एक दो तीन और फोर्थ हमारा यहां पर बनेगा, तो अब देखे धागर लेंगे, चार चैन स्किप करेंगे, एक, दो, तीन, चार और पांच वी चेन के अंदर हम डबल क्रोशिया, फिझ से 1 डबल क्रोशिया 2 चेन और 1 डबल क्रोशिया फिर बनाएंगे 1, 2, 3, 4 औरा यह पांचवी पांचवी चेन के अंदर हम फिझ से बनाएंगे 4 डबल क्रोशी की करली 1, 2, 2 चेन फिझ से हम यहाँ पर दो डबल क्रोश्या ये देखिए दो पैटर्न हो गए अब फिर से धागा लेंगे एक, दो, तीन, चार और ये पाचवी चेन है पाचवी चेन के अंदर हम यहाँ पर फिर से कॉर्नर बनाएंगे वन डबल क्रोश्या फिर से बनाएंगे एक चेन लेंगे फिर से वन डबल क्रोशिया फिर से एक चेन लेंगे और अब हम यहाँ पर दो डबल क्रोशिया बनेंगे एक, यह देखिए, इस तहर से हमेंसे बना लेंगे, तो अब देखिए, यहाँ पर इस तहर से यह देखिए, हमारी जकेट बनेगी, दो कोर्नर यह हो गए, और दो कोर्नर हमारे यह हो गए, यह हमारी बाजू बनेगी, और यहाँ पर हमारा बैक का पार्ट बनेगा, और फ्रेंट का पार्ट अब हम यहाँ पर बनाना स्टार्ट करेंगे, तो चलिए बनाते हैं, देखिए, अब आगे बनाएंगे, हम यहाँ प फिर हम यहां पर एक चेन लेंगे एक चेन और लेंगे यह हमने दो चेन ली है फिर से हम यहां पर डबल क्रोशिया बनाएंगे तो यहां पर यह देखिए हमारी चार डबल क्रोशे की कली बन गई स्टार्टिंग में यहां पर देखिए दो डबल क्रोशिया दो चेन दो डबल करोशे करें हैं इसते दागा नेगे और यहां पर हम चाहार की गषी कुले क्ली विक राशहर से बनाएंगे 16 इनूं 12 ho यहां पर हमारे बाजो है जिस पर हम ने 2 यह Maaar पास चाहर हो जाएंगे डीज के एक हमारा यहां पर बढ़ गया और दो हमारे यह हैं और एक हम यहां पर बनाएंगे देखिए पहले हम यह दो बना लेते हैं चैर डबल क्रोशिय यहां पर बनाएंगे तो बना लेते हैं पहले देखिए हमने यह बना लिये हैं अब फिर से हम यहां पर एक चैर डबल क्रोशिय की कली बनाएंगे, दो डबल क्रोशिया, दो चेन और दो डबल क्रोशिया, इस तरह से, फिर हम धागा लेंगे, यह जो हमारी वी दिखाई देगे, इसके अंदर हम वन डबल क्रोशिया, वन चेन, वन डबल क्रोशिया, देखें, फिस से हम यहाँ पर धागा लेंगे, और दो दो चेन और दो डबल क्रोशिया देखिए इस तह से हमारा बना है अब हम यहाँ पर यह हमारे एक दो तीन च्यार पैटर्न है इनके उपर हम बना लेंगे और सेम ऐसे ही हम यहाँ पर कोर्नर बनाएंगे फिर इन दो के उपर कली बनाएंगे और सेम ऐसे ही हम यहाँ पर बनाएंगे जैसे हमने यहाँ पर देखिए कोर्नर पर बनाया है सेम ऐसे ही बनाना है चार डबल क्रोशे की कली फिर यह वी और फिर चार डबल क्रोशे की कली तो बना लेते हैं देखिर, round माहरा complete हो गया है यहाँ पर हमने corner बनाया है 4 dbl crochet की कली और फिर यहाँ पर हमने 1 dbl crochet, 1 chain, 1 dbl crochet फिर हमने 2 dbl crochet बनाया है 2 chain लिया है, 1 dbl crochet बनाया है अब देखिर, इसमें 2nd dbl crochet हम यहाँ पर बनाएंगे इस तरह से अब हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे एक दो तीन टर्न करेंगे और यहाँ पर हम देखिए चार डबल क्रोशे की करली बनाएंगे एक बार बनाया फिर से बनाएंगे यह दो डबल क्रोशे हो गया दो चेन बनाएंगे और फिर से हम यहाँ पर दो डबल क्रोशे बनाएंगे एक दो ये दो बन गया देखे इस तह से ये हमारा फ्रेंट में अब ये बनने लग गया है फ्रेंट का हमारा देखे अब हमने जो यहाँ पर बनाया था दो डबल क्रोशिया फिर हमने वी बनाई थी फिर डबल क्रोशिया बनाया था वो हम अब इस चेंड के अंद तो तो देखे हमने क्या बनाया था पहले हमने यहांije फिर गचे LAN होगा कर दोडब गैजिए उसके बार हमने यहां पर देखिए passieren 5 यो दब डबर 10 कोषिया पे ऽैने वन चेनली थी। कोषारत है फिर उसके बार हमने 1 chain लनी यहाँ पर दोडबल क्रोशिय बनाया अक्तिम यहाँ करणने नहीं बना लिए उसके बाद आएंğ में ऐसे बसे बारूजनी के दोडबल क्रोशिय बना लिया बनाएंगे एक बनाया फिर से बनाया तो यह देखिए इस तह से यह हमारा कोर्णर बन गया जैसे हमने यहाँ पर बनाया था दो दो डबल क्रोशिया दो डबल क्रोशिया एक चेन की गैपिंग यहाँ पर भी हमने वन चेन की गैपिंग ली है फिर हमने दो डबल क्रोशिय बनाया था तो यहाँ पर भी हमने दो बनाया एक चेन के हमने गैपिंग ली है देखे अब हम यहाँ पर फिर से यह देखे यहाँ पर हमारी चैर डबल क्रोशिय की कली है तो हम यहाँ पर चैर डबल क्रोशिय की कली बना लेंगे यह 3rd row चल रही है हमारी अब इसमें देखिए यह 2 double crochet फिर से हम 2 double crochet देखे यह 4 डबल क्रोशे हमारा बन गया है अब हमें इस पैटरन के ओपर यहाँ पर हम 4 डबल क्रोशे की कली बनाएंगे फिर यहाँ पर 4 डबल क्रोशे की कली बनाएंगे और हम यहाँ पर 4 डबल क्रोशे की कली बनाएंगे इसके बाद देखिए जो बीच में हमारा V आया है इसके अंदर हम सेम यही पैटर्न बनाएंगे दो डबल क्रोश्या एक चेन एक डबल क्रोश्या एक चेन एक डबल क्रोश्या एक चेन और फिर दो डबल क्रोश्या सेम वही हम यहाँ पर कोर्नर पर बनाएंगे फिर हम इन कली के उपर सेम ऐसे ही हम चार डबल क्रोशे की कली बनाएंगे फिर हम यहाँ पर इस वी के अंदर हम कोर्नर बनाएंगे और फिर हम यहाँ पर अपना पैटर्न बनाते हुए यहाँ तकाएंगे तो बना लेते हैं देखे, राउंड हमारा कम्प्लीट हो गया, एंड में आ गया है, यहाँ पर हम वन डबल क्रोश्या बनाएंगे, फिर से हम यहाँ पर चार डबल क्रोश्या की कली बनानी है हमने, तो दो डबल क्रोश्या हो गया, दो चेन और फिर से हम यहाँ पर दो डबल क्रोश्या बनाए अब हम यहां पर देखिए, एक डबल क्रोशिया बनाएंगे थर्ड चेन में, यहां पर हम एक चेन की गैपिंग लिए, और थर्ड चेन में हम यहां पर डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर हम यहां पर चार चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, चार चेन बनाएंगे, तीन चेन, फिर से हम यहाँ पर दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, देखें अब हम यहाँ पर धागा लेंगे और फिर से हम यहाँ पर यह देखें, यहाँ पर हम चार डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन डबल क्रोशिया, टू डबल क्रोशिया, टू चेन और टू डबल क्रोशिया, देखे इस तह से फिर यह हमारी जो V है इसके अंदर हम बनाएंगे देखे अब हम यहाँ पर धागा लेंगे और यहाँ पर हम 1 डबल क्रोश्या 1 चेन और 1 डबल क्रोश्या बनाएंगे यह हमने एक V बनाए देखे इस तह से फिर से धागा लेंगे और यहाँ पर हम चार डबल क्रोशे की कली बनाएंगे वान, टू डबल क्रोशे, टू चेन, और फिर से हम यहाँ पर टू डबल क्रोशे फिर हम यह जितने भी हमारे यहाँ पर यह चार डबल क्रोशे की कली है इनके उपर हम 4-4 डबल क्रोशे की कली बना लेंगे और corner पर देखिए हम इस तह से बनाएंगे corner हमें इस तह से बनाना है यह देखिए 4 डबल क्रोशे की कली फिर हम V बनाएंगे फिर 4 डबल क्रोशे की कली सेम ऐसे ही हमें यहाँ पर बनाना है यहाँ पर हम 4 डबल क्रोशे की कली बनाएंगे यहाँ पर हम भी बनाएंगे और फिर हम यहाँ पर 4 डबल क्रोशे की कली सेम ऐसे बनाते हुए राउंड कम्प्लीट करेंगे देखे राउंड हमारा बनकर कम्प्लीट हो गया अब हम इसमें देखे देखे अब हम 3 chain बनाएंगे एक, दो, तीन देखे 2 row में हमने यहाँ पर चार-चार chain बनाई थी अब 2 row में हम देखे क्या करेंगे एक हमने 3 की chain बनाई, सेम प्लेस पर ही हम एक बार और double crochet बनाएंगे जैसे हम यहाँ पर बनाए हैं दो अगली row बनाएंगे उसमें भी हम स्टार्टिंग में दो डबल क्रोशे बनाएंगे तो ये दो हमने बना ली है फिर से हम यहां पर ये च्यार डबल क्रोशे की कली बनाएंगे वन डबल क्रोशे टू चेन और टू डबल क्रोशे ये हमारे च्यार डबल क्रोशे की कली हो गए उसके बाद देखे हम फिर से यहां पर भी हम यह च्यार डबल क्रोशे की कली बनाएंगे तो देखे यहां पर भी इस तरह से च्यार डबल क्रोशे की कली बन गई दो चेल और दो डबल क्रोशे देखे अब हम जैसे हमने यहाँ पर फर्स्ट रो बनाई थी सेम वैसे ही बनाएंगे यह जो हमारी वी है इसके अंदर तो देखे पहले हमने बनाया था दो डबल क्रोशिया एक चेनली थी उसके बाद हमने एक डबल क्रोशिया बनाया था फिर से एक चेन ली एक डबल क्रोशिया बनाया फिर से एक चेन ली और हमने यहाँ पर यह दो डबल क्रोशिया बनाया तो देखे इस तह ऐसे यह हमारा बन गया तो हम यहाँ पर फिर से चार डबल क्रोशिय की कली बनाएंगे जहाँ पर हमारे चार्चार डबल क्रोशे ही कली है वहाँ पर हम कली बनाएंगे और यहाँ पर यह देखे यह हमारा V है V के अंदर हम सेम ऐसे बनाएंगे दो डबल क्रोशे एक चेन एक डबल क्रोशे एक चेन एक डबल क्रोशे फिर एक चीन और दो डबल क्रोश्या सेम ऐसे ही बनाते हुए हम अपने इस फिफ्ट राउंड को बना कर देखिए कम्प्लीट करेंगे और देखिए यह कुछ इस तह से हमारा देखिए यह बनने लगा करेंगे इसके बाद हम एक राउंड और बनाएंगे जिसमें हम पैटरन हमारा सेम रहेगा यहां पर हम स्टार्टिंग में दो डबल क्रोश्या बनाएंगे तो बना लेते हैं देखिए राउंड हमारा बनकर कम्प्लीट हो चुका है और इसमें देखे हमने दो राउंड और बनाए है देखे पहले दो राउंड में हमारे पास यहाँ पर साइड में एक एक था देखे एक यहाँ पर एक यहाँ पर फिर हमने उसके बाद दो राउंड बनाए जिसमें दो दो थे 2 यहां पर है, श्टार्टिंगर में 2 बार में आपर пятी चेंज मुझन कर दो राउund वार बनाए थे लोर बनाया जिस में 3 तीन है ईक लो और बीच में पैटेन हमारे पीच में पैट्ट उद्धूर प्राउन में है, तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, टर्न करेंगे, यह देखे, यह हमारी नाइन्थ रो है, और नाइन्थ रो में हम, पहले डबल क्रोशिय जो हमारा देखे, यहां पर, एक बार और डबल क्रोशिय बनाएंगे, यह दो हो गए, दो चेन लेंगे, और फि यह देखे इस तहर से यह हमारे च्यार डबल क्रोश्या बन गया है देखे इस तहर से हम सेम पैटर बनाएंगे और इसमें भी हम दो राउंड में च्यार डबल क्रोश्या बनाएंगे एक राउंड यह है एक और है उसमें भी हम कोर्नर पर च्यार डबल क्रोश्या बनाएंगे तो बनाकर round complete करेंगे, pattern सेम रहेगा, corner पर हमने सिर्फ ये बनाना है, इस तरह से corner बनेगा हमारा, और बनाकर ये round भी complete करेंगे, इसके बाद एक round बनाएंगे, उसमें भी हम यहाँ 4 double crochet बनाएंगे, देखे, row हमारे बनकर complete हो चुकी है, और इसमें हमने 10th row बनाकर complete की है, देखे, मैंने आपको यहाँ पर 8th round तक बताया था, कि इसमें 3-3 double crochet होगा, फिर हमने 2 round और बनाएंगे, जिसके अंदर, देखे, 4-4 double crochet बना, ये देखे, यहाँ पर 8th round था, 8th round में हमने 3 एक बार बनाएंगे, फिर 7th में भी 3 था, 8th में भी 3 था, फिर 9th में हमारे पास 4 ह हो गया, और फिर ये 10th में हमारे पास 4 हो गए है, और पैटर्न हमारा सेम बना है, यहाँ पर हमारे 6 पैटर्न बन कर आ गए है, अब हम इसके next round में है, next round हमारा 11th round है, इसमें देखे, 3 chain बनाएंगे, 1, 2, 3, 3 chain बनाएंगे, 11 राउंड है हमारा ये, और धागा लेंगे, देखे, यहाँ पर ये, अब हमारा एक डबल क्रोशिय काउंट होगा, तो यहाँ पर हम डबल क्रोशिय बना लेंगे, ये हमारे 11 रो है, 11 रो में हम यहाँ पर एक बनाएंगे, फिर 1, 2, 2 chain, फिर से 2 डबल क्रोशिया, देखे, यहाँ पर ये, हमारे पैटर्न है, तो हम यहाँ पर बनाते हुए, कोर्णर तक आ जाते हैं, फिर आगे आपको बताएंगे, देखे, बनाते हुए, हम यहाँ कोर्णर पर आ गए हैं, यहाँ पर देखे, इस तह से हैं हमारा, तो यहाँ पर हम डबल क्रोशिया बना लेते हैं देखिए अब यह हमारे पास वी है वी के अंदर हम यह वाला पैटर्न बनाते हैं जिसके अंदर दो डबल क्रोश्या एक चेन एक डबल क्रोश्या एक चेन एक डबल क्रोश्या फिर एक चेन और दो डबल क्रोश्या इस बार हम वी के अंदर सिर्फ हम यहां पर च्य क्ली का तैसे सार हवाथ इसते बनाते हुए कणि ऊब हमारी कलिया उन्हसी मिलादा बनाटे मैं यहां और और यहां पर कोर्ण पर फिर यह वी यह इसके उनन दर भीर हम 4 डबल क्रोशे की कली बनाएंगे इसता एसे बनाते हुए round कंप्लीट करेंगे देखिए round मेरा बनकर complete हो चुका है अब हम इसके 12th round पे हैं 12 round पे हैं यहाँ पर यह हमने 1 डबल क्रोशे बना क्रोशे बनाया है एंड क्रोशे बना जेंगे एक दो दो चीन और दो डबल क्रोशी देखे इस तरह से देखे यहाँ पर हमने चार डबल क्रोशी की कली बनाई थी फिर हमने यहाँ पर एक वन डबल क्रोशी बनाया है उसके उपर हमने यहाँ पर यह दो डबल क्रोशिय बनाया, च्यार डबल क्रोशिय की कली बनाई है, इसी तरह से बनाते हुए हम हर एक कली के उपर एक कली बनाते हुए, देखें यहाँ पर कॉर्णर पर हमने यह च्यार डबल क्रोशिय बनाया था, यहाँ तक हम बना लेते है देखिए यह 6 कलिया बना ली है 1, 2, 3, 4, 5, 6 अब जो हमने यह देखिए बीच में डबल क्रोशिया बनाया था अब हम यहाँ पर देखिए जो यह हमारे बाजू का पार्ट है तो यहाँ पर हमें डबल क्रोशिया नहीं बढ़ाना है अब हमने सीरोफ अपने फरंट के पार्ट में double crochet बढ़ाना है तो यहाँ पर देखिए जो हमने 4 double crochet की कली बनाई थी इसके अंदर हम पहले 4 double crochet की कली बना लेते हैं देखिए 2 double crochet, 2 chain और 2 double crochet इस तरह से बना लिया हमें अब हम यहाँ पर देखे क्या करेंगे धागलेंगे और यह 2 double crochet इनके बीच में से हम देखे पहले 2 double crochet में तो हमने यह कली बना लेगी यह जो 2 double crochet बचे हैं इसके बीच में हम V बनाएंगे 1 double crochet, 1 chain और 1 double crochet इस ताहिसे, तो देखे यह हमारे फ्रंट में बन गई कली इसमें हम ये जितने भी हमारी कलिया हैं इनके उपर हम बनाते हुए रांड कम्प्लीट करेंगे तो ये कलि बनाकर हम यहां कोर्नर तक आ जाते हैं देखिए बनाते हुए हम कोर्नर पर आ गए हैं यहां पर देखिए अब हम क्या करेंगे दगा लेंगे और यह जो हमारी कली है चारडवल क्रोशी की कली इसमें हमें बाजू में नहीं बढ़ाना है यहाँ पर बाजू है इस साइड यह बाजू में आएगई तो यहाँ पर हमें नहीं बढ़ाना है हमें यह बैक के पार्ट में बढ़ाना है कली तो यहाँ पर देखे हमने बाजू की साइड में वी बनाई थे तो अब हम फिर से बाजू की साइड में हम वी बनाएंगे तो इन दो जो ये दो डबल क्रोशिया है इनके बीच में देखे इस तह से लेंगे और यहाँ पर हम वन डबल क्रोशिया वन चेन और वन डबल क्रोशिया इस तह ऐसे बन गया अब यहाँ पर हम चैर डबल क्रोशे की कली बनाएंगे जो हमारी बैक की साइड में आगे दो चेन लेंगे और फिर से हम यहाँ पर दो डबल क्रोशे देखे इस तह ऐसे बन गई अब फिर से हम यह जितने भी कली आईन के उपर बनाएंगे और फिर हम यहाँ पर आएंगे यहाँ पर हम फिर से यहाँ पर जब हम आएंगे तो यह हमारी बाजू हो जाएगी तो बाजू की साइड हम यहाँ पर यहाँ पर हम वी बनाएंगे और यहाँ पर हम चार डबल क्रोशिया बनाएंगे तो हमें यह ध्यान रखना है कि बाजू क साइड पे हमने वी बनानी है यहाँ पर भी हम वी बनाएंगे और यहाँ पर भी हम वी बनाएंगे जो यह हमारी बाजू है और फ्रंट के साइड हमें चार डबल क्रोशे की कली बनानी है और बैक के साइड हमें चार डबल क्रोशे की कली बनानी है यह हमारी 12th रो है और 12th रो हम 3rd chain के अंदर 2 बार double crochet बनाएंगे यह हमारी 12 रो है और 12 रो में हमने यहाँ पर देखिए 2 बार double crochet बनाया अब फिर से 3 chain बनाएंगे 1, 2, 3 और turn करेंगे यह हमारी 13 रो है 13 रो है इसमें हमने 3 chain बनाएंगे जो यह पहले वाला hook है यहाँ पर हम 2 बार और double crochet बनाएंगे तो यह 3 हो जाएंगे देखिए 3 हो गए पहले हमने जब नीचे से starting की थी तो पहले हमने 2 बार हमने एक एक बनाया देखिए यहाँ पर एक बार एक बनाया फिर से एक बार बनाया यह 2 बार हो गया फिर हमने दो बार दो डबल क्रोश्य बनाया देखिए दो यहाँ पर है दो यहाँ पर फिर हमने तीन एक बार बनाया फिर तीन एक बार बनाया फिर हमने यहाँ पर चयार बनाया फिर हमने चयार बनाया फिर हमने आगे यहाँ तक देखिए हमने 2 दो बार बनाई है로 में अब हम यहां पर यह हमारी गैरव rural में एक बार बार Trungाहि दो बार Siya 3 आप है ौग यह चार डब क्रोशे की कली बनाएंगे और बनाते हुए हम कोर्नर तकाएंगे देखिए इस तह से तो हम यह बनाते हुए यहां कोर्नर तका जाते हैं देखिए बनाते हुए हम कोर्नर पर आ गए हैं फिर से हम यहां पर देखिए जैसे हमने यहां पर बनाया था, सेम ऐसे ही बनाएंगे, हमें गले की तरफ हमें इसमें बढ़ाना है, और बाजु की साइड हमें नहीं बढ़ाना है, तो देखें यहां पर हम च्यार डबल क्रोशे की कली बनाएंगे, पहले एक बार बनाया, फिर से एक बार बनाया, दो, दो 2 true chain जो समय वे की एंदर संथ कर दो HELP 2 double crochet चल पर 2 double crochet आपनीन जाने dew हम 20th पॉर थे लो पर यहां पर हम यह देखी यह दो डबल क्रोशिय छोड़ देंगे यह जो हमारी 3 की चेन है इसके उपर हम 3 डबल क्रोशिय बनाएंगे और फिर हम यहां पर यह जो हमारी कलिया बनी हुई है इन पर बनाएंगे और जो हम ने यहां पर बनाया है उसके उपर देखे यहां पर आगे आपको दिखाएंगे देखिए 14 राउंड हमारे बनकर complete हो चुके हैं और देखिए इसका लुक कुछ इस तह से बनकर आया है अब हम इसके 15 राउंड पे हैं और देखिए 15 राउंड हम किस तह से बनाएंगे तो यहां पर देखिए यह इतने पार्ट में हमारा front का पार् ग्राट अलग करेंगे तो यह हम 15 राउंड में बनाएंगे अब हम धिखिए यहां पर हमने तीन डबल क्रोशिय बना लिया था तीन चेन बनाएंगे पहले एक तो तीन टर्न करेंगे दागा लेंगे दिखिए यह जो हमारी पहली चेन है देखे यह वाली यहां पर हम double crochet बनाएंगे यह 2 हो गए फिर से धागा लेंगे next chain में जाएंगे double crochet फिर से next chain में जाएंगे double crochet यह देखे चार हो गए फिर से next chain में जाएंगे double crochet फिर से next chain में double crochet यहां देखे यहां पर यह जो हमने 2 chain लिया इसे हम skip करेंगे और next chain में जाएंग यहाँ पर हम देखिए डबल क्रोशिया बनाएंगे यह चेन हमने छोड़ देनी है फिर से डबल क्रोशिया यहाँ पर चार है तो चार पर डबल क्रोशिया फिर यह दो चैन स्कीप करेंगे देखिए इस तहाँ से में तो बनाते हुए इस तह से हम कॉर्णर तक लेकर आएंगे ये चार डबल क्रोश्य के ऊपर डबल क्रोश्या बनाएंगे और यह तक देखे कॉर्णर तक लेकर आते हैं देखिए बनाते हुए हम कॉर्णर पर आ गए हैं यहां पर देखिए हमने इस तरह से बनाया था तो हम यहां पर देखिए डबल क्रोश्या बनाएंगे यह जो हमने चार डबल क्रोश्य की कली बनाई थे और अब यहां पर देखिए हमने यह वन डबल क्रोश्या वन चेन वन क्रोशिय बनाया था तो यहां पर हम देखे इस तरह से इसके अंदर लेंगे देखिए पहले हम इसे कि इस तरह से बनाएंगे कि यह वी है इस वी को इस वी से कि एक इस वी के अंदर डबल क्रोशिय फिर एक इस वी के अंदर तो यह हमारे वाजवे रह जाएंगे इस तहां से देखिए बन गया फिर हम हर एक chain के अंदर एक एक double crochet जो बीच में हमने chain बनाई है उन पर नहीं बनाएंगे सिर्फ double crochet के उपर हम double crochet बनाएंगे तो इसी तहां से बनाते हुए row complete करेंगे और देखिए ये इस तहां से बीच में जो chain है इसे skip करेंगे फिर हम यहां पर आएंगे इस corner पर तो जो यह हमने देखिए ये वी एक ये भी है हमारी एक ये भी है इन दोनों में से हम इस सही से दूसरी बाजु को भी अलग करेंगे और यहां तक बनाते हुए round complete करेंगे देखिए row बनकर हमारे complete हो गई है और यहां पर देखिए इस सही से ये हमारी row बनी है अब देखिए इसमें हमें कोई भी change नहीं करना है हर एक chain के अंदर एक डबल करोशे बनाते हुए हम जाएंगे और इसमें हम 10 row बनाएंगे एक हमारी ये बन गई है 9 row बनाएंगे जिसमें हम हर एक chain के अंदर एक डबल करोशे बनाएंगे देखिए इस सही से 1, 2, 3 और धागा लेंगे और यहां पर हम हर एक chain के अंदर डबल करोशे तो इस सही से बनाते हुए हम इसमें 9 row बना लेंगे तो यह total हमारे पास 10 हो जाएंगे तो देखिए इस सही से 1, 2 तो बना लेते हैं देखिए 10 row बन कर complete हो चुके हैं और complete होने के बाद देखिए इस कालो कुछ इस सही से बन कर आया है अब देखिए आगे हम इसमें कैसे बनाएंगे तो देखिए यहाँ पर अब हम इसमें देखिए 10 डबल क्रोशिया हम यहाँ पर घटाएंगे और 10 डबल क्रोशिया हम यहाँ पर घटाएंगे तो देखिए किस तह से यहाँ पर पहले हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे एक, दो, तीन चेन लेंगे और यहां पर देखे जो हमने ये पहली फरी चेन लिया है इसे स्किप करेंगे और यहां पर हम इस तरह से एक डबल कुरोश्य बनाए इसे हम होल रखेंगे next धागलें चेन में बनाएंगे इसे हम इस तरह से होल रखेंगे अब इन तीनों को हम एक साथ कम्पलीट करेंगे दो डबर क्रोशे का एक करेंगे, देखिए इस तरह से, यहां पर हमने दो का एक किया, तो बनाते हुए सिंपल ऐसे ही हम यहां तक आ जाते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे, देखे बनाते हुए हम यहां पर आ गए हैं कोर्णर पर अब हम यहां पर भी देखे ऐसे ही घटाएंगे जैसे हमने यहां पर स्टार्टिंग में घटाया था तो देखे यहां पर हम पहले वन डबल क्रोशिय बनाएंगे यहाँ पर हमने 3 double crochet है हमारे तो देखे यह एक बार बनाया half double crochet फिर next chain में जाएंगे यहाँ पर हमने half double crochet बनाया अब हम इन 3ों का एक साथ बना देंगे तो यहाँ पर भी देखे यह 2 का 1 हो गया और यह जो हमारी 3 की chain है इसे हम इस तरह से simple बना देंगे तो यहाँ पर भी एक कम हो गया और यहाँ पर भी अब फिर से 3 chain लेंगे एक दो तीन और turn करेंगे फिर यहाँ पर देखे एक बार फिर से हम यहाँ पर घटाएंगे जहाँ पर हमने यह 2 double crochet का एक किया था इस chain के अंदर हम 1 double crochet बनाएंगे इसे हम हाफ रखेंगे फिर नेक्स chain में जहेंगे यहाँ पर भी हम हाफ रखेंगे अब हम इन तीनों को एक साथ complete कर देंगे तो एक double crochet और घट गया तो यहाँ पर हमारे अब दो हो गई है इसी तरह से हम दूसरी साइड से भी घटाएंगे तो हम इस तरह से घटाते हुए 10 हम एक साइड से और 10 एक साइड से घटा लेंगे और घटाने के बाद हम इसके आपको इसका लुक दिखाएंगे कि बनने के बाद कैसा आया है और देखिए देखिए जब हम यहाँ पर घटाते हुए दोनों साइड से और फिर हम यहां पर नीचे इसमें पैटर्न बनाएंगे तो यह मैं जो हम 10 डवल कोरशे यहां पर गटाएंगे 10 यहां पर यह मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बनाने के बाद दिखाऊंगे बनाना हमें सेम ऐसे ही है और फिर मैं आपको इसमें आगे बत संदा है तो मेरे वीडियो को लाइक करें चैनल को सस्क्राइब करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक यू